बिहार में परीक्षा और परीक्षा में नियम उलंगन, ये तो खेर आम बात है, इसमें कुछ दिल्चस्प होता है तो वो है नए नए तरीकों से नियमों का उलंगन, और आजकल तो एक नया ट्रेंड चल रहा है, ट्रेंड है अभिभावकों का पर्चा बनाने, जबरदस्ती जात्रों को परीक्षा केंड्र में एंट्री दिलाने, और गेट के बाहर से सवालों के जवाब चलणे। इन सब चीजों में छात्रों और अभिभावकों के गजब की ट्यूनिंग चल रही है। खबर में आपको बताएंगे कि बिहार में चल रही माट्री की परीक्षा के दरान कदा चार के क्या स्थेती हैं, नकल करते हुए कितने चात्र पकड़े गए हैं, और कितने ऐसे चात्र हैं जो किसी और की जगह परीक्षा देने पहुंच रहे हैं, मगर उसके पहले नमस्कार म मैं हूं सौमयराटी और आप जनता जंक्षिन देख रहे हैं, माट्री की परीक्षा का आज तीसरा दिन है, और कल नकल करने के लिए 40 चात्र पकड़े गए हैं, परीक्षा किसी और की देरी पहुंचा कोई और वाले मामले में 9 लोग पकड़े गए हैं, बता दे कि ये 40 नक नमबर है भोटपुर जिले का, जहां से 7 नकल्ची मिले हैं, बात अगर रोहतार जिले की की जाये तो वहां से नकल करने के लिए 5 चात्र पकड़े गए, बाकी किस दिले से कितने नकल्ची पकड़े गए हैं, उसका पूरा चार्ट अभी आपकी स्क्रीन पर दिखा दिया ज लगातार सामने आते रहें, और अब मार्ट्री की परीक्षा के दौरान भी बिल्कुल वही हाल है, बता दे कि मार्ट्री की परीक्षा के पहले दिन से ही सेंटर पर बैट कर परची बनाने की तस्मीरे सोशल मीडिया पर खूब वारल हुई थी, एक तस्मीर सोशल मीडिया पर शेर की जा रही थी, जिसमें छात्रों आटो में बैट कर परची बना रही थी, एक्जाम सेंटर के पास ऐसे छात्रों की संख्या इतनी जादा थी, कि बाकी परीक्षारतियों को एक्जाम सेंटर तक पहुँचने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा था, कल आरा के एक परची बनाने में वेस छात्रों ने एंट्री ट्राइम पर ध्यान ही नहीं दिया। एंट्री का लास्ट टाइम 9 बचकर 20 मिनिट था और ये छात्र जो परची बना रही थे ये एंट्री करने 9 बचकर 50 मिनिट पर पहुंचे। इन छात्रों की संख्या 75 थी। नियम के मुताबिक, एंट्री का वक्त पूरा होने के बाद गार्ड ने एंट्री गेट बंद कर दिया था। जब लोगों ने गेट वापस खोलने की मांग की तो गार्ड ने मना कर दिया। गार्ड को इस ना के लिए लोगों के विरोध का सामना करना पड़े। लोगों ने पहले तो गेट खुलवाने के लिए चपल और जूते फिके, मगर चब बात उससे भी नहीं बनी, तो वहां मौझूद अभिभावक गार्ड के साथ हाटा पाई पर उतर गए। लोगों ने गार्ड को बुरे तरीके से पीटा, पत्थर भी बरसाए गए। और फिर जोर पात्रों को सेंटर में प्रवेश मिना, मामले की सूचना मिलते ही स्थानिय पुलीस वहां पहुच गए। परीक्षा के दोरा नकल्चियों का पकराचाना, परजी परीक्षार्थियों का मिलना और स्कूल गार्ड के साथ मार पीट की जाना, और बच्चों में इतनी हिम्मत होना कि वो परीक्षा केंद्र के बाहर ही पर्चियां तयार करें, यह कुछ और नहीं बलकि सिक्षा विभाग की विफलता को दिखाता है, सिक्षा विभाग की सक्ति दिखाने की बाते बस खबरे और कागज़ता की रह जाती हैं, और असलियत में बस बिहार की सिक्षा लाइक और शेयर ज़रूर करें अगर आप भी यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करें आप हमारी टीम से इंस्ट्रग्राम और ट्विटर पर भी जुड़ सकते हैं आपकी स्क्रीन पर इस वक जो जानकारी दिखाई दे रही है आप उसकी मदद से ड पीछे हैं वरुण जा और आप देख रहे हैं जनता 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 जनता